हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं आपके लिए पूड़ी के साथ खाई जाने वाली आलू की टेस्टी सब्जी। तो आपको हलवाई सिखाएँगे आलू की सब्जी कैसे बनाते हैं। आप चाहे तो इसको bhandarewalialookisabji भी बोल सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही छोटी सी है, पूरा देखिएगा वीडियो को। तो यहाँ पे इन्होंने रिफाइंड ऑयल को अच्छे से गर्म करने के बाद उसमें डाला है जीरा और इसमें डाल दिया है तेज़पत्ता। जब तेज़पत्ता और जीरा भुन गया था उसके बाद डाल दिया उन्होंने हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। तो यहाँ पे आप चाहें तो लहसुन प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप पूजा वगैरह के लिए बना रहे हैं तो आप इसको खाली हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट ही डालिए इसमें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स चाहें तो आप इस टाइम टमाटर भी ऐड कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे टमाटर इन्होंने बाद में डाले थे। जब आलू डाले थे उस टाइम पे टमाटर डाले थे काटने के बाद। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इन्होंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। जब मसाला थोड़ा सा मतलब अदरक और हरी मिर्च पीस भुन गई थी, मसाले उसके बाद डाल रहे हैं ये। तो भूनने के बाद आपको हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट, उसके बाद डालना है धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। तो दो मसाले डाल चुके हैं, हल्दी पाउडर पहले डाल दिया था जो मैं दिखाना भूल गई थी और ये स्किप हो गया था। और उसके बाद डाल दिया है धनिया, उसके बाद डाल दिया है लाल मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा ये पानी ऐड कर देंगे ताकि मसाले जो है लगे ना इसमें। तो इसको ही अच्छे से भून लेंगे, चलाते हुए भून रहे हैं। तो जितना मसाला अच्छे से भुनता है उस हिसाब से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो इसमें सारा रोल जो होता है मसालों का ही होता है। मसाले अच्छे से भुन जाएँ तो सब्ज़ी तो अपने आप ही टेस्टी बनेगी। यहाँ पे डाल दिया इन्होंने देगी मिर्ची। तो देगी मिर्ची जैसे कि सबको पता है कि कलर के लिए डाली जाती है, तेज़ नहीं होती, तो इसीलिए देगी मिर्ची इन्होंने डाल दी है। इसमें कलर बहुत अच्छा आता है, सब्जी में लाल कलर हो जाती है सब्जी एकदम। तो यहाँ पे मसाले सारे ऐड कर दिए हैं। इसके बाद डाल देंगे इसमें नमक, ये टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे इसके बाद कोई मसाला नहीं डलेगा इसमें, गरम मसाला वगैरह कुछ नहीं, simple sabji है बहुत। यहाँ पे इन्होंने नमक भी ऐड कर दिया है तो टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब ये मसालों को चला लेंगे, चलाते हुए मसालों को भून रहे हैं। अब इसमें ये पानी ऐड कर देंगे। तो अभी थोड़ा ही पानी ऐड कर रहे हैं। अब इसके बाद इन्होंने डाले हैं जो है कटे हुए आलू। तो यहाँ पे जो है उबले हुए आलू ऐड नहीं करेंगे, कटे हुए आलू ऐड करेंगे। उसके संग ये कटे हुए टमाटर भी ऐड करेंगे। तो दोनों चीज़ें उन्होंने साथ में ही डाली थी। टमाटर को पहले नहीं भूना है, जैसे कि अभी मसाले भून रहे हैं उसमें। आप चाहें तो इस टाइम पे मसाले टमाटर भी भून सकते थे, सकते हो अगर बनाओ आप तो। और यहाँ पे इन्होंने बाद में टमाटर को डाला था। तो आलू डाल दिए हैं। इसके बाद सीधा उन्होंने टमाटर भी डाल दिए थोड़ी देर बाद। टमाटर भी स्किप हो गए थे जो मैं वीडियो में नहीं ले पाई, तो वो मैं इन्होंने बाद में डाल दिए थे वो भी। और साथ ही में टमाटर और आलू को दोनों को इन्होंने उबाला था। इन दोनों को डालने के बाद इन्होंने और कोई मसाला इसमें ऐड नहीं किया था। सब्जी को 20 मिनट तक पकाया था इन्होंने। इसके पा इसमें पानी और ऐड कर देंगे, जितना पानी डालना होगा इनको डाल देंगे। तरी वाली सब्जी बन रही है ये, सूखी सूखी गाढ़ी सब्जी नहीं बन रही, तरी वाली बन रही है, उस हिसाब से पानी डालेंगे। तो यहाँ पे इन्होंने गोभी के डंठल डाले थे, तो और भी सब्जी बना बन रही थी यहाँ पे। तो थोड़े से गोभी के डंठल थे जो इन्होंने ऐड कर दिए। यहाँ पे आप खाली आलू की सब्जी ही बनाइएगा, तो हम आलू की सब्जी के हिसाब से आपको बता रहे हैं, तो आप खाली यहाँ पे आलू की आलू ही डालिएगा, गोभी मत डालिएगा। तो यहाँ पे इन्होंने और पानी ऐड कर दिया है।
यहाँ पे पानी और ऐड करने के बाद इन्होंने अब टमाटर भी ऐड कर दिए थे यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अब इसको ये ढक के पकाएंगे कम से कम 20 मिनट। तो 20 मिनट तक इन्होंने फुल फ्लेम पे इसको पकाया था और 20 मिनट बाद ही सब्ज़ी बिल्कुल बन के रेडी हो गई थी। इसमें और कोई मसाला नहीं डाला था, खाली बनने के बाद धनिया पाउडर, हरा धनिया होता है, सॉरी हरा धनिया होता है, वो डाल दिया था। तो सब्जी को चेक करा है इन्होंने पाँच मिनट बाद। अब ये दस पंद्रह मिनट के लिए ढकती ढकी रहेगी ऐसी सब्जी। तो फ्रेंड्स, सब्जी बीस मिनट बाद बनके बिल्कुल रेडी हो गई थी और बहुत टेस्टी सब्जी बनी थी। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ।